तो दोस्तों आज एक कस्टमर का हमारे पास एक मिनी थिंक सेंटर आया लेनोवो का, ठीक है। कस्टमर का कहना है कि ये गर्म हो रहा है, शुरू होते ही गर्म होके ये बंद हो जा रहा है, तो उसका रीज़न हम पता लगाएंगे अभी। ये मॉडल नंबर है thinkcentre M900, ठीक है। इस पर सोलह जी बी रैम है, आई फाइव का प्रोसेसर है और सिक्स जनरेशन है, ऐसा कंपनी क्लेम कर रही जहाँ से उसने बाय किया था। अभी हम चेक करेंगे सही में वो उतना दे भी रहे कि नहीं दे रहे। और ठीक है, तो हम इसे ओपन करते हैं। ओपन करने के लिए इसको पहले फ्लिप करेंगे, नहीं आ जाएगा। अब इसको ओपन करने का तरीका है, इसको यहाँ से पकड़ के आगे की तरफ स्लाइड कीजिए, ठीक है। स्लाइड करने पे ये यहाँ से आपने इसको स्लाइड किया, फिर इसको यहाँ से पकड़ना है आपको और ये निकल जाएगा। अब देखिए इसमें क्या-क्या अवेलेबल है। इसमें ये दे रहा है टू फिफ्टी सिक्स जी बी का एस एस डी दे रहा है, ठीक है, और रैम इसके नीचे होगा और प्रोसेसर इसके नीचे। तो आइए देखते हैं इसमें प्रॉब्लम क्या है। और ऑलरेडी ये यूज़ है, मुझे ऐसा लग रहा है क्योंकि यहाँ पे एक नट, अ, मतलब एक स्क्रू तो नहीं दिया गया है, ठीक है, तो शायद ये रिफर्बिश्ड है। तो अभी हमको इसके लिए लगेंगे हमारे टूल्स, हमारे टूल्स शेफ के टूल्स लगेंगे। तो पहले हम देखेंगे इसका रैम। रैम के लिए हमको चाहिए एक माइनस वाला, तो इसको तो थोड़ा
It means what a thing if you like forward
इसके स्क्रू संभाल के रखिए, कभी अगर स्क्रू गिर गए तो फिर आप लोग का इश्यू हो जाएगा। अब इसको ओपन करने के लिए आपको क्या है, इसको थोड़ा पुश करना है पीछे और इसको उठाना है, तो ये आपका एस एस डी ये यहाँ निकल गया। इसका रैम निकालेंगे, सोलह जी बी का रैम बोला गया, पर आठ आठ जी बी के दो रैम लगे हुए हैं। इसको निकालने का एक दो ही तरीके, हाँ निकालता हूँ मैं, बताता हूँ आपको रैम इसका। इसका किंगस्टन के रैम है ये, और इसके दो जैक होते हैं। ये इसको सब प्रेस करेंगे अपन, ये रैम सीधा बाहर आ जाएगा। सेकंड रैम इसको प्रेस कीजिए, ये रैम सीधा बाहर आ जाएगा। अब दो रैम है इसमें, ठीक है, एक तो अनब्रांडेड है, ठीक है, डी डी आर फोर करके, और एक किंगस्टन का रैम है डी डी आर फोर करके, ठीक है। तो इसको अपन वापस लगा देते हैं क्योंकि मेरे हिसाब से तो रैम में कोई इशू नहीं है। अगर पीसी चालू हो रहा था, गर्म हो रहा था, तो वो हम देख लेंगे। हाँ ठीक है, इसको वापस प्रेस करना है और ये वापस लग जाएगा। अब हम देखेंगे कि ये चालू के बंद क्यों हो रहा था। तो ये रैम लग गया है। अब प्रोसेसर देख लेते हैं कि प्रोसेसर जो ये क्लेम कर रहे हैं वो प्रोसेसर है कि नहीं। इसके लिए हमें लगेगा एक क्रॉस वाला टूल, ठीक है। इससे हम निकाल देंगे यहाँ से पहले एक स्क्रू, एक स्क्रू यहाँ पड़ा है, एक स्क्रू यहाँ पड़ा है, एक स्क्रू यहाँ पड़ा रहेगा। ये आयरन रॉड दिख रहा है आपको, ये इसको ठंडा रखने के लिए होता है, ठीक है। और ये मिनी पीसी है, मिनी थिंक सेंटर है, तो ये एकदम कॉम्पैक्ट रहता है। आप अपने खुद से खोलने की कोशिश मत कीजिए क्योंकि ये आपको इशू दे सकता है।
ठीक है, तो पहले अपन इसका ये जो एयर चैनल है वो निकाल देंगे। ये एयर चैनल है, ये हमने निकाल दिया है। देखिए ये यहाँ से एयर निकलता है, ये यहाँ से ठंडा होता है। जो भी यहाँ पे अपना प्रोसेसर हीट होता है, हीट का जो, जो भी गर्मी होती है, हीट होती है, इससे एयर चैनल से ये फ़ैन से होके यहाँ से बाहर निकल जाता है। अब हम प्रोसेसर निकालेंगे। प्रोसेसर निकालने का तरीका ये है कि यहाँ पे चार स्क्रूस है, उसे निकालने होंगे। तो ये हम निकाल देते हैं फटाफट, वीडियो लंबा नहीं करते, फटाफट निकाल देते हैं। ठीक है। और ये लेने से पहले हमने हमारे कस्टमर को पहले ही बोल दिया था कि आपको रिफर्बिश नहीं लेना चाहिए, पर क्या करे, कोई मानता नहीं है बात। अब लेने के बाद फिर फ्री में काम कराने हमारे पास आते हैं। ठीक है, तो ये निकाल देते हैं अपन कूलिंग चैनल। ठीक है, ये ठीक है, ओके। तो ये देखिए यहाँ प्रॉब्लम है, यहाँ पे कूलिंग एजेंट होता है, एक सोल्यूशन होता है जो प्रोसेस को कूल करता है, जो ये यहाँ पे कूलिंग क्या बोलते हैं, कूलिंग रॉड से चिपक के रहता है। ये यहाँ पे बिल्कुल ख़त्म हो चुके हैं, अभी ख़त्म हो चुका है, इसीलिए ये इशू आ रहा है। ठीक है, तो हम चेक कर लेते हैं। ये जो आ, आपको हाथ से नहीं करना है, कपड़े से करना है। अगर आप वेल ट्रेंड है तो ये हाथ से करना। ठीक है, तो ये है Intel core i five six generation. ठीक है, जैसा वो क्लेम कर रहे थे, पर जब से हम देख सकते हैं, यहाँ देख सकते हैं आप बॉक्स के ऊपर उनके जो जो उनका पैनल है उस पर लिखा है सेवन जनरेशन, पर अंदर मदरबोर्ड पे सिक्स जनरेशन लिखा हुआ है। ठीक है, तो आप समझ सकते हैं सेलर कैसे उल्लू बना रहा है। तो हमने कूलिंग एजेंट लगा दिया है, अभी हम वापस इसको फिट करते हैं। कूलिंग एजेंट आपको मार्केट में मिल जाएगा, कोई भी इलेक्ट्रिक शॉप या फिर कंप्यूटर शॉप में मिल जाएगा। तीस दस रुपये में तो नहीं मिलता है भाई, तीस रुपये मिलता है। जो दस दस रुपये मिलता है वो कूलिंग कंपाउंड मिलता है, वाइट कलर का आता है, और वो आपको मेरे हिसाब से आप वो लगाओगे तो मैक्सिमम वो आपको चलेगा तीन से चार महीना, उसके बाद वो सूख जाता है। ठीक है, और अगर आप थर्मल पेस्ट होता है, थर्मल पेस्ट ही लोगे जिसको कूलिंग एजेंट बोलते हैं, वो लोगे तो आपको चालीस या पचास रुपये में आएगा, और एक इंजेक्शन जैसा ट्यूब आएगा। आप वो उसमें से थोड़ा सा पेस्ट निकालना, जितना आप कोलगेट के लिए यूज़ करते हैं ना उससे भी कम रहता है, उतना यूज़ करना है आपको। ठीक है, और ये आपका लंबे दूर टाइम तक चलेगा। तो ये हम वापस फटाफट फिट कर देते हैं, क्योंकि जो मेरे कैमरा मैन जो है, ठीक है, डी ओ पी पे जो है वो है विवेक धाकड़। हाँ, विवेक विवेक धाकड़ की पहली फरमाइश यही थी कि भाई फटाफट करो, भूख लग रही है, तो हम कर देते हैं फटाफट। और स्पॉन्सर जो है जिन्होंने ये हमें थिंक सेंटर ला के दिया है वो है विशाल सोनी। ठीक है, और खर्चा जिसका हुआ है वो है अविनाश सोनी। और जिस सेलर की हम धज्जियाँ उड़ा रहे हैं, उनका नाम नहीं बता सकते क्योंकि वो हमें ढूंढ ना ले। हाँ, सारे उनके प्रोडक्ट ऐसे, हमें ऐसा लगता है कि सारे प्रोडक्ट उनके ऐसे ही हैं, क्योंकि हम चेक कर रहे हैं उनके वेबसाइट पे और इस पे जहाँ वो सेल कर रहे हैं ई कॉमर्स पे, सब जगह उनके सेम रिव्यूज़ हैं। हाँ, हम चेक कर रहे हैं उनके ई कॉमर्स वेबसाइट पे जहाँ पे ये सेल कर रहे हैं, सब जगह सेम रिव्यू है। कस्टमर्स गाली ही दे रहे हैं कि ये कैसे क्यों नहीं हो रहा है, क्यों नहीं हो रहा है, क्यों नहीं हो रहा है। तो सब कुछ परफेक्शन का ही काम होता है। अगर काम परफेक्ट नहीं हुआ है और आपने काम चलाओ काम किया है तो वो आज नहीं तो कल आपको इशू क्रिएट करेगा। तो आपको जो भी काम करना है परफेक्शन के थ्रू कीजिए। विवेक धाकड़, आप क्या बोलते हो? गलत बात बोल रहे हैं अपन?
एकदम सही बात है, गर्लफ्रेंड भी इसके लिए छोड़कर चले जाएगी अगर आप में कोई दिक्कत हो तो।
अरे भाई तुम अपना ये अपना दुख अलग ही है, ठीक है। तो अरे भाई गर्लफ्रेंड वर्लफ्रेंड मत बोलो यार, ऐसा नहीं, ठीक है। तो इसके नीचे दो रैम लग गए हैं आठ आठ जी बी के, एस एस डी लग गया है अपना। नीचे जहाँ प्रोसेसर था उस पर सोल्यूशन लगा, प्रोसेसर भी लगा दिया लेनोवो का। और अब अपन इसमें इसका जो <coughs> वो भी लगा देते हैं। अब इसको पैक करने का टाइम आ गया है, तो ये हमने पैक कर दिया है। अब इसको लॉक कर देते हैं, इसको लॉक कर देते हैं और देखिए वापस जैसा था वैसा है। अब हम आपको इसको चालू करके बताएंगे, ठीक है, पर वो अगले वीडियो में, ठीक है, क्योंकि अभी भूख लग रही है, खाना खाने जाना पड़ेगा। चलो।